Hello Friends, मैं हूं Abhishek Joshi, electrical engineer in Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे power System के Generation, Transmission और Distribution तीनों ही सेक्टर्स के बारे में। आज हम लोग ये देखेंगे कि पावर प्लांट में जब इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है तो वो किस तरीके से one by one generation, transmission और Distribution का फेज़ कंप्लीट करते हुए हमारे घर में पहुंचती है। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर इस चैनल के वीडियोस आपको पसंद आते हैं तो इस चैनल को Subscribe करिएगा, ताकि इस तरीके के वीडियोस आपको डेली बेसिस पे पीरियोडिकली आपको मिल सके, आप इसे देख के अपने लाइफ में वैल्यू ऐड कर सकें। तो दोस्तों, सबसे पहले बात आती है Generation की। Generation मीन्स एक ऐसा सेटअप जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, जिसे कॉमन वर्ड में हम पावर प्लांट भी कहते हैं। तो दोस्तों, पावर प्लांट कई तरीके के होते हैं। जैसे अगर आप स्टीम से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहे हैं तो इसे हम बोलेंगे थर्मल पावर प्लांट। अगर आप वाटर का यूज़ करके इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहे हैं तो इसे कहा जाएगा हाइड्रो पावर प्लांट। और अगर आप यूरेनियम जैसे रेडियो एक्टिव सब्सटेंस का यूज़ करके इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हैं, जनरेट कर रहे हैं, तो इसे कहा जाएगा न्यूक्लियर पावर प्लांट। 60% या 70% ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जो इंडिया में प्रोड्यूस होती है वो थर्मल पावर प्लांट के थ्रू प्रोड्यूस होती है, इसलिए आज Generation में हम थर्मल पावर प्लांट का ही एग्जाम्पल लेंगे। तो दोस्तों, Generation में थर्मल पावर प्लांट में स्टीम का यूज़ करके इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस किया जाता है, जो रफली अगर मैं बोलूँ तो 6.6 केवी या 11 केवी के वोल्टेज लेवल पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है पावर प्लांट में। अब बात ऐसी है कि अगर पावर प्लांट में जो 11 केवी पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हुई है, इसको मुझे अगर नागपुर से मुंबई भेजना हो तो मैं 11 केवी के वोल्टेज लेवल पे नहीं भेज सकता, क्योंकि जो Transmission लाइन में बीच में बिछाऊंगा इसका खुद का रेजिस्टेंस होता है। उस रेजिस्टेंस के वजह से लाइन में वोल्टेज ड्रॉप होते हैं और हो सकता है इलेक्ट्रिसिटी नागपुर से बॉम्बे पहुंचने तक वो 11 केवी काफ़ी कम हो चुका हो, तो उस केस में वो इलेक्ट्रिसिटी हमारे यूज़ में ही नहीं रहेगी। तो सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने से नहीं होता, हमें एक इफेक्टिव System चाहिए होता है जो over a long distance 800 kilometres, 900 kilometres, कभी-कभी 1000 किलोमीटर्स से भी ज़्यादा डिस्टेंस पे अगर हमें इलेक्ट्रिसिटी को एक जगह से दूसरी जगह भेजना है तो हमें एक System की रिक्वायरमेंट पड़ती है जिसे कहा जाता है Transmission. Transmission दोस्तों power System का सेकंड सेक्टर होता है। पहला तो Generation हो गया जहां हमने इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट किया था। अब Transmission का काम ये रहेगा कि ओवर अ लॉन्ग डिस्टेंस इस इलेक्ट्रिसिटी को हम, अ, ट्रांसफ़र कर सके, एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचा सके। तो इसका पहला स्टेप ये रहेगा कि जो 11 केवी पर आपने वोल्टेज को जनरेट किया है, आपने इलेक्ट्रिसिटी को जो 11 केवी पे जनरेट किया है, उसको आपको स्टेप अप करना पड़ेगा, क्योंकि डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है तो ये सा-, एक नॉर्मल सी बात है कि वोल्टेज ड्रॉप भी काफ़ी ज़्यादा होंगे। तो इसलिए Transmission वाले क्या करेंगे, एक ट्रांसफार्मर लगाएंगे जो 11 केवी को, हम एग्जांपल ले लेते हैं, 440 केवी तक स्टेप अप करेगा। अब जो Transmission लाइन होगी वो 440 केवी वोल्टेज लेवल पे प-, एक बल्क पावर को ट्रांसमिट करेंगी पावर प्लांट से दूसरे एरिया में।
तो अब जो Transmission लाइन है वो 440 केवी की लाइन है। अब हम लोग बीच में सबस्टेशन लगाएंगे वोल्टेज को पीरियोडिकली स्टेप डाउन करने के लिए, क्योंकि हमारे घर में जो इलेक्ट्रिसिटी आती है वो तो ना 11 केवी आती है ना 440 केवी आती है। तो हमें इस बात का भी ध्यान रखना है कि Distribution स्टेज आते आते ये जो 11 केवी को हमने 440 केवी किया है ये स्टेप डाउन भी होता जाए। तो इसलिए Transmission लाइंस जो जा रही है वहाँ बीच में हम सबस्टेशन लगाएंगे और सबस्टेशन में एक एग्जांपल ले लेते हैं कि 440 केवी को 66 केवी पर हम स्टेप डाउन करेंगे। अब दोस्तों सबस्टेशन क्या होता है, सबस्टेशन की वर्किंग किस तरीके से होती है, सबस्टेशन में कौन-कौन सी चीज़ें यूज़ होती है, इस बारे में मैंने एक वीडियो बनाया है जिसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा। आप वहां से सबस्टेशन के कॉन्सेप्ट को ईजिली समझ सकते हैं। तो दोस्तों अब सबस्टेशन में हमारा जो वोल्टेज लेवल है ये 66 केवी तक आ गया है। अब यहाँ से सबस्टेशन के आउटगोइंग से जो Transmission लाइन शुरू होगी वो 66 केवी की होगी। सबस्टेशन के पहले जो Transmission लाइन थी वो 440 केवी की थी। सबस्टेशन के बाद क्योंकि मैंने वोल्टेज को स्टेप डाउन कर दिया है तो अब जो Transmission लाइन जाएगी ये 66 केवी की रहेगी। ऐसी आगे जाके हम एक और सबस्टेशन लगाएंगे, क्योंकि हमारा जो प्राइमरी Distribution वोल्टेज है इंडिया में ये 11 केवी, 6.6 केवी और 3.3 केवी का होता है। तो वोल्टेज को स्टेप डाउन करते करते मुझे इस रेंज में लाना है ताकि अब जो Distribution सेक्टर है वो उस वोल्टेज को, उस वोल्टेज लेवल पे मैं Distribution सेक्टर को दूं कि वो, अ, इवनली उसको डिस्ट्रीब्यूट कर सके। तो इसीलिए सबस्टेशन में हम वोल्टेज को स्टेप डाउन करते रहेंगे और जब वो वोल्टेज 11 केवी तक आ जाएगा तो अब बात आएगी Distribution सेक्टर में। पहले Generation वालों ने अपना काम कर लिया, 11 केवी पे आपको इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करके दे दी। अब Transmission वालों ने 11 केवी को 440 केवी तक स्टेप अप किया, पावर को ट्रांसमिट कराया, बीच में सबस्टेशन लगाया और उस वोल्टेज को स्टेप डाउन करके पहले 66 में किया, उसके बाद मान लीजिए 11 केवी में कर दिया। अब इस 11 केवी के बाद से Distribution सेक्शन चालू होगा। तो Distribution वाले क्या करेंगे, 11 केवी की लाइन को, 11 केवी की लाइन भी हो सकती है, 6.6 भी हो सकती है, 3.3 भी हो सकता है। तो इस लाइन को एक एच पोल टाइप एक ट्रांसफार्मर होता है, हमारे घर के बाहर पोल पे जो छोटा सा ट्रांसफार्मर लगा रहता है उसे एच पोल टाइप ट्रांसफार्मर कहा जाता है। तो Distribution वाले उस ट्रांसफार्मर की हेल्प से इस प्राइमरी Distribution वोल्टेज को सेकेंडरी Distribution में कन्वर्ट करेंगे, जो कि होता है 415 वोल्ट और 230 वोल्ट सिंगल फेज के सिस्टम में आप कह सकते हैं। तो अब ये जो 415 वोल्ट पे सेकेंडरी Distribution मिला है उसे अब हम इवनली डिस्ट्रीब्यूट करेंगे आपके लोकेलिटी में। एक फेज़ और एक न्यूट्रल का पेयर बना के एक एक एरिया को दिया जाएगा और फिर सिंगल फेज सिस्टम आपके घर में यूज़ होगा। तो इस तरीके से दोस्तों एक पूरा power System काम करता है। Generation, Transmission, Distribution इतना कुछ करने के बाद पावर प्लांट से हमारे घर में इलेक्ट्रिसिटी पहुंचती है। तो दोस्तों ये पावर सेक्टर से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। पावर प्लांट से रिलेटेड मैंने कुछ वीडियोस बनाए भी है जो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे।
तो दोस्तों, आज का वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं आपसे मिलता हूं अगले हफ्ते ऐसी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। गुड।